नमस्कार, स्वागत है आपका swasthya chetna में। मैं हूं नंदिनी और मेरे साथ है भारत सरकार आयुष मंत्रालय के board member doctor Ravindra Porwal. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो दर्शकों, जैसे कि हर बार हम चर्चा करते हैं, हमारी जो परेशानियां होती हैं, जिस तरीके की सर्दी जुकाम जो भी सीजनल प्रॉब्लम हो, उस पर लेकर के बात करते हैं। और इसी क्रम में आज भी मैं डॉक्टर साहब चाहूंगी कि आप, मौसम बदल रहा है, सर्दियां आ रही हैं, लोग एंजॉय तो कर रहे हैं क्योंकि उन्हें स्वेटर्स पहनने को मिलेंगे जो वो दबा करके पूरे साल रखते हैं, लेकिन इसके साथ ही बहुत सारी तरह तरह की परेशानियां भी आ जाती हैं। और ये परेशानियां वही होती हैं जो अभी अभी मैंने कही कि सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार बहुत मामूली लगता है, ये मौसम के साथ आता ही आता है, लेकिन सामान्य से लगने वाली ये बीमारी हमारे जीवन को पूरी तरह से असामान्य कर देती है। और यही अगर परेशानी लगातार बनी रहे तो खतरे वाली बात भी हो जाती है, गंभीर स्थिति भी हो सकती है। डॉक्टर साहब, मैं चाहूंगी कि जैसे कि हम अपने कार्यक्रम में अक्सर नुस्खे आप बताते हैं हमारे दर्शकों को, और उसी को ध्यान में रखते हुए दर्शक क्योंकि इंतजार करते हैं इन्हीं नुस्खों का, तो मैं चाहूंगी इन परेशानियों का आप जो नुस्खे होते हैं, खासतौर पे आपके घरेलू नुस्खे, उसके बारे में प्रकाश डालें, हमारे दर्शकों को बताएं। तो सबसे पहले मैं चाहूंगी कि खांसी जो होती है उसके बारे में बताएं। आप किस बारे में आप सबसे पहले हमें बताएंगे, जुकाम के बारे में, खांसी के बारे में कि बुखार के बारे में?
आ, आप जो आदेश करेंगे।
देखिए, मैं तो इस वक्त खांसी से परेशान हूं, तो सबसे ज्यादा मैं चाहूंगी कि आप खांसी पर प्रकाश डालें, क्योंकि हर उम्र के लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं।
जो
जुकाम होता है तो भी बाद में रह जाती है खांसी, बुखार आता है तो भी उठती है खांसी। खांसी सबसे ज्यादा हमें परेशान करती है। तो सबसे पहला सवाल, खांसी के लिए घरेलू नुस्खा बताएं और हर उम्र को ध्यान में रखते हुए।
नंदिनी जी, खांसी मुख्य रूप से चार तरीके की होती है।
जी।
एक सीजनल खांसी जो दो चार दिन के लिए होती है, कोई कफ सिरप लिया, कोई दवा ली, कोई चाय पी लिया अदरक का, और उसमें सुधार हो गया।
हाँ। हाँ। हम्म।
दूसरी एलर्जिक खांसी होती है, कोई एलर्जन के कारण जो उत्पन्न होती है वो एलर्जिक खांसी होती है।
जी।
तीसरी खांसी है, उस खांसी में कफ बिल्कुल सूख जाता है, आदमी खांसते खांसते अगर जरा सा एक गेहूं के दाने के बराबर भी कफ निकल गया, फंसा हुआ कफ निकल गया, तो उसे बड़ा आराम मिलता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
और एक खांसी होती है कफीली, कफ वाली।
जी जी।
कफ वाली खांसी का क्या होता है कि आदमी खांसते खांसते खूब गट्टे के गट्टे कफ निकलते हैं।
एक और खांसी का तरीका होता है नंदिनी जी, ये खांसी होती है, इन्हें सर्दी जुकाम बुखार से कोई मतलब नहीं, राउंड द ईयर खांसते हैं, हमेशा खांसते, पूरी रात में इन्हें इन्हें ऐसी खांसी नहीं आती कि खांसी कोई परेशान करे।
जी। हाँ। हम्म हम्म। हमेशा खांसते हैं। जी जी। हाँ। हाँ।
रात में सो रहे हैं, दो दो मिनट के लिए चार पांच बार खो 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 खो, मतलब पूरा घर जान जाता है कि फलाना व्यक्ति सो रहा है, दादाजी सो रहे हैं, फलाना महिला सो रही हैं।
<laughs> जी। हम्म।
तो ये तो खांसी के हमने मुख्य प्रकार बताए जो जो हमारे योग के शास्त्रों में उल्लिखित हैं।
जी, तरह तरह की खांसियां हैं ये। जी। जी।
चूंकि आपने सामान्य खांसी का इलाज पूछा है, आगे वैसे भी पूछेंगे तो बताऊंगा, लेकिन सामान्य खांसी
जी। सबसे पहले की अगर बात की जाए जो अ, अ, सर्दी के बाद में होती है, जुकाम के बाद में हो जाती है, अगर कफ वाली खांसी की बात की जाए, क्योंकि ज्यादातर बच्चों को ये रहता है वॉमिट।
पहले मैं सामान्य खांसी का बता दूं, सामान्य, फिर आप जो आदेश करेंगे, जो कहेंगे वो बताऊंगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। जी।
देखिए, खांसी ऐसी हुई तीन चार दिन की, हफ्ते भर की खांसी है, खांसते खांसते परेशान हो गए, फिर धीरे धीरे ठीक होती है, फिर हो जाती है दो तीन हफ्ते के बाद।
हम्म। हाँ जी।
मैं एक सरल उपाय बताना चाहता हूं कि आप बाजार से फिटकरी को भून के ले आइए, फिटकरी को ले आइए और इसको तवे पे भून लीजिए, पीस के पाउडर बना के रख लीजिए।
हम्म। जी। हम्म।
ये फिटकरी का 200 से 400 मिलीग्राम, मतलब लगभग आधा ग्राम से भी थोड़ा कम, शहद के साथ दिन में दो तीन बार अगर आप ले लेंगे तो किसी भी किस्म की खांसी हो उसमें आराम पड़ जाता है, आराम हो जाता
दिन में दो तीन बार। अगर मात्रा की बात की जाए तो कितनी मात्रा में इसको लेना है?
है। चौथाई चम्मच, चौथाई चम्मच।
चौथाई जी। हाँ।
लेकिन एक और बात आपको कह दें कि जब फिटकरी के टुकड़े करके तवे पे भूनते हैं तो वो पिघलती है, फिर सूख जाती।
जी। हाँ।
इस दौरान कुछ लोग थोड़ी आंच तेज कर देते हैं, आग तेज कर देते हैं, तो वो काली काली जल सी जाती है।
हम्म हम्म। जी।
वो फिटकरी कोई काम की नहीं है।
हम्म।
आप तवे को खूब गर्म कर लें, फिर उसे धीमी आंच पे करके तब फिटकरी के टुकड़े डालें ताकि वो जलने ना पाए।
हम्म, तो इस बात की जरूर सावधानी बरतें, वरना आप लेते रहेंगे और फायदा नहीं होगा और फिर कहेंगे नुस्खे ने काम नहीं किया। <laughs> तो इसकी सावधानी जरूर बरतें।
अच्छा, हाँ, एक और नुस्खा अगर आपकी अनुमति हो तो बता दूं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
एक सिरप बेस्ड बताना चाहते हैं आप, बहुत सुंदर और बहुत प्रभावशाली दवा खुद बना सकते हैं। एक अनार के छिलके ले लीजिए, ताजे हरे अनार के छिलके, अनार खा लीजिए, छिलके हों, नहीं हो तो सूखे छिलके भी चलेंगे।
जी। हम्म।
अनार के छिलकों को आधी लीटर पानी में, लगभग 100 ग्राम छिलकों को आधी लीटर पानी में इतना उबालें कि वो आधा बचे।
जी।
जब आधा बचे तब उसमें 100 ग्राम छिलकों में 10 ग्राम अजवाइन डाल दें,
जी। हम्म।
आधा चम्मच सेंधा नमक डाल दें और इसको इतना उबालें कि चौथाई पानी और जल जाए।
हम्म।
अब इसको छान के रख लीजिए। ये नमकीन खांसी का सिरप तैयार है जो फेफड़ों को शक्ति देता है, खांसी में आने वाले कफ को सहजता से निकाल देता है और नए कफ के निर्माण को नियंत्रित करता है, कम करता है और कुछ ही दिनों में खांसी को जड़ से ठीक कर देता है।
हम्म।
एक और बात कहना चाहता हूं कि जैसे छोटे बच्चे हैं, इनको भी ये सिरप एक एक चम्मच करके थोड़ा गुनगुना करके दे दें, जरा सा गुनगुना करें और आप देखिए एक खुराक के बाद खांसी ठीक।
जी। जी। हम्म। जी।
अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि फिटकिरी वाला नुस्खा करें या ये नुस्खा करें।
हाँ, ये दो ऑप्शन है आपके पास।
आप फिटकिरी को शहद में खिलाने के बाद उसके ऊपर ये नुस्खा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों का एक साथ प्रयोग भी कर सकते हैं। 24 घंटे में खांसी ठीक हो जाएगी।
हम्म, तो ज्यादा, अ, सोचने की जरूरत नहीं है, वो नुस्खा अपनी जगह काम करेगा, ये भी अपनी जगह काम करेगा और छोटे बच्चों को भी दिया जा सकता है ये। और ये नुस्खा है सामान्य खांसी के लिए, जिसकी कोई बड़ी वजह नहीं है, लेकिन फिर भी किसी तरह का हल्का फुल्का इन्फेक्शन है और वो खांसी के रूप में हमारे साथ बना हुआ है, पनप रही है खांसी, उसके लिए कारगर रहेगा।
हाँ, छोटे, हाँ, बहुत काम करेगा, बहुत काम करेगा।
जी।
ये बड़े बड़े महंगे महंगे कफ सिरप, कफ सिरप नींद लाते हैं, आलस लाते हैं, ये एक्टिव करेगा, ये भोजन के पाचन में मदद करेगा और खांसी को, खांसी ही नहीं नंदिनी जी, ये पूरी हमारे लेरिंग्स और जो हमारी सांस की नली है उसको शुद्ध साफ कर देता है।
जी। हम्म। जी। जी।
वहां कुछ काफ कचरा धूल धक्कड़ जो जमा है सबको निकाल बाहर करके खांसी को पूरी तरह ठीक कर देता है।
तो इनमें से जो भी वजह होगी खांसी की, ये उससे दूर कर देगा। तो ये जो खांसी है सामान्य, जिसकी हमें समझ नहीं आ रहा है कि आखिर है क्यों, ये पना हम खांसते रहते हैं, ठीक नहीं हो रहा है, सिरप ले लिया फिर ठीक हो गया, फिर से हो गई, ये ठीक हो जाएगा और जड़ से ठीक हो जाएगा।
हाँ, जड़ से ठीक। और सबसे बड़ा बात है ये कफ सिरप आपका 5 रुपए में तैयार,
बिल्कुल, और शुद्ध है, आप खुद जानते हैं कि आपने इसमें क्या डाला है, कैसे बनाया है, किसी भी तरह की सोचने की ज्यादा जरूरत नहीं है, मिलावट का कोई काम नहीं यहाँ पर।
पांच।
तो इस खांसी के अलावा जैसे कि मैंने कफ वाली खांसी की बारी बात की थी, बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, बुजुर्ग बहुत परेशान रहते हैं, कफ वाली खांसी, सूखी खांसी होती है, एक होती है कफ वाली खांसी, तो कफ वाली खांसी के लिए क्या नुस्खा बताएंगे आप?
देखिए, अगर खांसी में कफ बहुत निकल रहा है तो एक बहुत सहज उपाय बताना चाहता हूं कि 5 मिलीग्राम अदरक का रस और 5 मिलीग्राम तुलसी की पत्ती का रस, इन दोनों को खूब गुनगुना कर लीजिए।
जी, हम्म।
अब इस गुनगुने जो अदरक और तुलसी की पत्ती का रस है, इसमें चुटकी भर काली मिर्च मिला
हम्म, जी,
और ऐसा तीन-तीन घंटे में अगर संभव हो तो इसका सेवन कर लें। लेकिन तीन-तीन घंटों में बहुत से लोग असुविधा महसूस करेंगे, किसी को ऑफिस जाना है, किसी को दुकान पे जाना है, तो मैं एक सलाह दूंगा कि आप काली मिर्च का पाउडर अलग रख लें, तुलसी और अदरक का जो रस है दोनों को मिला के रख लें।
हाँ,
अगर गर्म नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे ही दोपहर में एक चम्मच एक ढक्कन उसको लेके चुटकी भर आपने काली मिर्च का पाउडर खा लिया। अगर गर्म पानी इसके बाद उपलब्ध हो जाए तो 2 घूंट गर्म पानी पी लें, खांसी पूरी तरह नियंत्रण में रहेगी और ठीक हो जाएगी।
हम्म, तो ये पहला नुस्खा।
ये तो एक उपाय हुआ।
देखिए, हम सभी जानते हैं कि अदरक अच्छा होता है खांसी में इस्तेमाल करना, काली मिर्च अच्छी होती है, तुलसी का, तुलसी की पत्तियां अच्छी होती हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल कैसे करना है ये आपने बहुत अच्छे से बताया। अन्य नुस्खों के बारे में अगर बात की जाए तो
एक काढ़ा, अगर आपको ये काढ़ा 5 साल के बच्चों से लेके वृद्धावस्था तक सभी के लिए अच्छा है, लेकिन उनके लिए ज़्यादा अच्छा है जिनको कफ बहुत निकलता है।
हर उम्र के लिए, हाँ।
जैसे छोटे बच्चे हैं, नाक बहती है, कफ बहुत आ रहा है, बच्चे परेशान हो जाते हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा, अ, काढ़ा बता रहा हूँ कि हल्दी, गुड़ और लौंग का पाउडर, लौंग साबुत डाल के अगर हम पानी में उबालते हैं नंदिनी जी, तो इसका पूरा अर्क नहीं निकल पाता है।
हम्म, जी। जी,
लौंग को कूट लें, तो जैसे 10 ग्राम लौंग है तो इसको मिक्सी में डाल के पाउडर बना लें, और 20 ग्राम हल्दी, 20 ग्राम हल्दी, 10 ग्राम लौंग और 100 ग्राम गुड़, 100 ग्राम गुड़ लेंगे।
हम्म, जी,
1 लीटर पानी में इतना उबालेंगे कि वो चौथाई पानी जल जाए, लगभग पौन लीटर पानी बचे।
जी,
तो इसको छान के किसी शीशी में भर लेंगे। एक आइडियल कफ सिरप तैयार है। इसको दो दो चम्मच दिन में तीन बार, चार बार, पांच बार आवश्यकता अनुसार इसको ले सकते हैं।
इसकी क्वांटिटी कितनी रहेगी? बच्चों के लिए कितनी, बड़ों के लिए कितनी?
बच हाँ जी, बहुत अच्छी प्रश्न आपने पूछा है।
जी जी।
बच्चों को पाँच एम एल दे दें।
हम्म।
देखिए इसमें कोई कोई ए, ऐसी औषधि नहीं है, ये घरेलू नुस्खा है।
जी।
हल्दी घर में मिल जाती है, लौंग किचन का आइटम है, हल्दी भी किचन का आइटम है और गुड़ भी किचन का आइटम। तो हम एक इतना प्रभावशाली, और नंदिनी जी इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ना तो भूख कम होगी, ना नींद आएगी, ना आलस आएगा, कुछ नहीं, ना एसिडिटी होगी।
जी। बड़ी बात। जी। जी।
ये आप बच्चों को पाँच एम एल और बड़ों को दस से पंद्रह एम एल उबलते गर्म पानी में घोलना है। जैसे तीन चम्मच ये सिरप ले लिया, आधा कप उबलता गर्म पानी लिया, उसमें मिला लिया और चाय की तरह सिप करते हुए इसको पी लिया।
जी।
फिर आप खांस के दिखाइए, खांसी आएगी नहीं, धीरे से खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी।
हम्म, नुस्खे आप बता रहे हैं, कई कई नुस्खे बताए जा रहे हैं, जिसको जो सूट करे वो इस्तेमाल कर सकता है। और भी कोई नुस्खा है क्या इस कफ वाली खांसी के लिए?
कफ वाली खांसी के लिए आपने पूछा है तो एक नुस्खा और बताई दे रहे हैं, और ये नुस्खा बहुत अच्छा नुस्खा है।
बिल्कुल।
आप मुलेठी का पाउडर ले लीजिए, मुलेठी का पाउडर और फिटकरी का फूला हुआ, फिटकरी को जैसे अभी हमने पूर्व में बताया, दोनों फिटकरी को तवे पे गरम करके फुला के उसका चूर्ण बना के पाउडर बना के शीशी में बंद करके रख लें।
जी। जी।
मुलेठी भी एक लकड़ी होती है, पंसारी के यहाँ मिलती है, मुलेठी का भी पाउडर बना के रख लीजिए।
जी। हम्म।
और आप फिटकरी का एक हिस्सा और मुलेठी का तीन हिस्सा, तीन हिस्सा, ये हाँ, जैसे दस ग्राम आपने फिटकरी लिया तो तीस ग्राम मुलेठी का पाउडर, इन दोनों को मिला के रख लीजिए।
जी। फिटकरी का एक और मुलेठी का तीन। जी। जी।
बहुत आलीशान चूरन तैयार है उन लोगों के लिए जो खांसी को कभी ठीक ही नहीं कर पाते, महीनों महीनों खांसी से पीड़ित रहते हैं। आपने इस चौथाई चम्मच पाउडर को चाय के साथ, गरम दूध के साथ, गरम पानी के साथ कैसे भी इसका सेवन कर ले, शहद के साथ, आप देखिए खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी।
जी। हम्म। तो ये नुस्खा भी घरेलू था पूरी तरीके से और बहुत आसान नुस्खा है। एक कॉलर यहाँ पर हमारे साथ जुड़ते हुए हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं, सवाल करें।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
जी नमस्कार।
नवाबगंज से बोल रहे प्रहलाद प्रसाद।
जी।
सर आपने एक बार बताया था खांसी के लिए जो कच्चा कफ होता है तो उसमें फिटकरी और क्या बताया थे आपने, हम भूल गए, लिख नहीं पाए थे। जो हम कुल्ला करते हैं सवेरे,
फिट आज मैंने जो बताया फिर
कुल्ला करते हैं सवेरे तो उसमें चिकना चिकना बहुत पानी निकलता है।
ये लिख नहीं पाए हैं अभी बताया।
अच्छा, आप ऐसा करिए, फिटकरी को एक बार फिर हम रिपीट कर देते हैं नंदिनी जी, अगर आपकी अनुमति हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
आप फिटकरी को छोटे-छोटे टुकड़े करके तवे पे उसका फूला बना लीजिए, उसको फुला लीजिए और पीस के पाउडर बना लीजिए। आप 5 ग्राम फिटकरी का ये फूला हुआ पाउडर और 15 ग्राम मुलेठी का पाउडर, दोनों को मिला के एक शीशी में बंद करके रख लीजिए। ये चौथाई चम्मच गरम चीज से सेवन करना है, गरम दूध से, गरम चाय से, गरम पानी से, दिन में 3-4 बार लें। कच्चा कफ का बनना पूरी तरह रुक जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो कफ अटकता है वो अटकेगा नहीं और आप हल्कापन महसूस करेंगे।
हम्म। तो आपको जो नुस्खा आप नहीं सुन पाए थे फिर से बताया डॉक्टर साहब ने, उम्मीद है आपने आपकी नोट कर लिया होगा। अपने दर्शकों से मैं कह दूं कि देखिए आज हम बात करेंगे बहुत सारे नुस्खों की, तो मैं तो कहती हूं कि आप पेन और पेपर लेकर के बैठ जाइए, क्योंकि लगातार बहुत सारे नुस्खे हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। चाहूंगी कि आप उसे नोट कर लें और वो जब भी आपको जरूरत पड़े तो आपके पास नुस्खा हाजिर हो। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने इसके लिए बताया, ये कफ वाली खांसी के लिए नुस्खा था, इसके अलावा सूखी खांसी भी होती है, उसमें तो कफ भी नहीं आता है, समझ ही नहीं आता इसका क्या किया जाए, ये क्यों होती है, इसके क्या नुस्खे होंगे?
जी। जी। देखिए, सूखी खांसी बड़ा खतरनाक होती है। आदमी खो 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 कंटिन्यूअसली खांसते खांसते उसको पसीने पसीने हो जाता है, उसका मुंह लाल हो जाता है और खांसते समय वो प्रयास करता है कि गले में कोई चीज फंसी है वो निकल जाए, निक-, हल्का सा कफ का टुकड़ा होता है गेहूं के दाने के बराबर, और उसको निकालने के लिए वो खांसते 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 पस्त हो जाता है।
हम्म, हम्म। और होता कुछ भी नहीं है। जी, जी।
हम एक सहज उपाय बताना चाहते हैं सूखी खांसी के लिए, एक घरेलू उपाय।
जी।
मक्के का जो भुट्टा होता है, भुट्टे के जो बाल होते हैं,
जी। हम्म, हम्म।
मक्के के पेड़ वाले बाल नहीं चाहिए, जो भुट्टा खोलते, हाँ भुट्टा खोलते हैं, हाँ, तो उसके बाल ले लीजिए।
जो भुट्टे में लिपटे रहते हैं, हाँ, हाँ, जी, जैसे बच्चे खेलते भी हैं भुट्टे के, हाँ। हम्म।
इन बालों को पानी में इतना उबालें कि ये आधा बचे।
जी।
अब इसमें सुहागा, तवे पे फूला हुआ सुहागा एक चम्मच मिला दीजिए।
हम्म। जी। अच्छा, भुट्टे के बाल कितने क्वांटिटी में हो, पानी कितना हो, एक मैं चाहूंगी अच्छे से आप बताएं, लेकिन एक कॉलर यहाँ पर आ चुके हैं, उनसे उनका सवाल ले लेते हैं।
एक, एक मुट्ठी।
स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं और सवाल करें।
हेलो,
हेलो, स्वागत है आपका, नाम बताएं, सवाल कर लें।
मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ है।
जी मोहम्मद यूसुफ जी, सवाल कीजिए, क्या पूछना चाहते हैं?
हाँ, ये कह रहा हूँ सर मैडम, ये मुझे भूख मतलब कम लग रही बहुत ज़्यादा, पेट में दर्द, हल्का सा भारीपन भी रहता है।
हम्म। जी।
अच्छा, खट्टी डकार, जलन भी होती है?
नहीं नहीं नहीं,
अच्छा, भू
खाना खाने का मन नहीं करता ज़्यादा।
अच्छा, कोई दवाई तो नहीं ले रहे हैं जिसके साइड इफेक्ट से भूख कम हो रही हो, उस दवा का लीवर के ऊपर बुरा असर हो रहा हो, कोई दवाएं?
नहीं, दवाई भी कुछ नहीं, दवाई वो मुझे इसकी लीवर लीवर
नहीं, मेरा एक सलाह आपको है कि एक बार ये जरूर असेसमेंट करिए कि जो औषधि, जो दवा आप ले रहे हैं, कहीं उस दवा के कारण तो भूख कम नहीं हो रही है।
जी जी।
कुछ औषधियां कोई दवा नहीं ले रहे हैं तो एक, एक बहुत सहज सा उपाय आपको बताएं।
नहीं नहीं, हम दवा नहीं ले रहे सर। हाँ हाँ,
सबसे पहला काम ये करिए कि अदरक को कद्दूकस करवा लीजिए।
बताइए। जी जी जी।
अब इसमें भुना हुआ जीरा, भुनी हुई हींग और आवश्यकता अनुसार काला नमक,
भुनी हुई जीरा, भुनी हुई हींग।
अगर हाँ, ये अपने टेस्ट के अनुसार, इसकी कोई मात्रा नहीं होती है। अब जैसे आपने एक चम्मच अदरक लिया तो लेडीज लोग घर में जानते हैं कि इसके कितना जीरा इसके लिए उपयुक्त होगा, कितना नमक और नींबू कितना।
जी, और कितना नमक आपके टेस्ट के लिए सही होगा। जी जी। हम्म।
तो ये एक आपने बना लिया। अब पहले पांच कौर रोटी के सब्जी की जगह इससे खाइए। अगर आप लहसुन खाते हैं तो इसमें लहसुन भी काट के मिला लीजिए, तो गैस बनना भी पूरी तरह रुक जाएगी। तो ये पहले पांच कौर खूब चबा चबा के, चबा चबा के खाइए। इसके बाद ही आप अपना सामान्य दाल सब्जी जो रोटी खाते हैं खाइए,
कुल मिलाकर के इस नुस्खे से इनकी भूख खुल जाएगी।
भूख खुल जाएगी।
खाना का पाचन सही ढंग से होने लगेगा। और इसके साथ ही साथ अगर इसमें अदरक के साथ लहसुन के बारीक टुकड़े भी मिला लिए तो ये गैस को, जिनका खाना खाने के बाद पेट फूलता है, शाम को खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, वो लोग इस घरेलू उपाय को करके देखें, उन्हें बड़ी महंगी महंगी दवाइयों से ज़्यादा आराम इस घरेलू उपाय से लगेगा।
हम्म, तो घरेलू उपाय है, इससे आप अपनाइए और जो परेशानी है उससे आप निजात पाएंगे। और बड़ा ही रोचक आप नुस्खा बता रहे थे, भुट्टे के बालों का नुस्खा है, जिस पर मैंने आपको बीच में टोक दिया था कि आखिर कितनी क्वांटिटी में हम पानी लें, उसमें कितनी क्वांटिटी के भुट्टे के बाल हों और उसके बाद में कितना उबालना है, क्या कुछ बताएंगे?
भुट्टे के बाल एक मुट्ठी के लगभग, एक मुट्ठी के लगभग।
<clears throat> एक मुट्ठी मान लिया कि भुट्टे के बाल हैं। एक कॉलर फिर से आ चुके हैं, फिर आपको रोकना पड़ेगा। स्व-, स्व-, लगता है इनसे हमारा संपर्क टूट चुका है। चलिए अच्छा है, आप बताएं इसके बारे में, नुस्खे के बारे में।
तो भुट्टे को लगभग एक मुट्ठी के बराबर भुट्टों को खूब उबाल लीजिए।
एक मुट्ठी भुट्टे के बाल, जी। हम्म।
लगभग चौथाई पानी जल जाए तो उसमें सुहागे का जो पाउडर है, सुहागे को तवे पे फुला के एक चम्मच के लगभग वो पाउडर मिला दें।
जी।
थोड़ा सा सेंधा नमक, ताकि इस को पेय के रूप में हम पी सकें, टेस्ट आ जाए।
हाँ, टेस्ट आ जाए जिससे। जी जी।
और सेंधा नमक कफ को काटने का भी काम करता है।
जी।
आप इसको सूखी खांसी के लिए ये नुस्खा है।
जी।
आपने गुनगुना गुनगुना करके आधा आधा कप करके दिन में तीन चार बार पिएं। रात में अगर खांसी आती है तो बगैर गर्म किए, अब रात में कहाँ दो बजे एक बजे खांसी बहुत आ रही, तो कहाँ गर्म करेंगे, तो रात में इसको ऐसे ही पी लें।
हम्म हम्म। जी।
मुझे लगता है पहले दिन से आपकी खांसी पचास प्रतिशत कम हो जाएगी। रात में अगर पांच बार आती थी तो फिर तीन बार आएगी और दो तीन दिन में ये खांसी ठीक हो जाएगी।
हम्म। और यहाँ पर हमारे अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं और सवाल करें।
हेलो।
हेलो, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए।
हेलो, विनोद कुमार झांसी से।
जी, सवाल कीजिए।
अरे हम अरे हमारे पिंडलियों में बहुत दर्द होता है और वजन भी बढ़ रहा है डॉक्टर साहब।
हम्म।
देखिए, पिंडलियों में आपके दर्द होता है तो ज़्यादा संभावना है कि ये मस्कुलर पेन हो। दूसरी संभावना है कि आपके शरीर के अंदर पोषक तत्वों की कमी हो। और तीसरी नंदिनी जी इनके साथ जो संभावना है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस की है।
जी। हम्म।
एक जोड़ों की बीमारी होती है जिसमें ज़मीन पे बैठेंगे तो जोड़ कट कट करेंगे, जोड़ों के अंदर का जो लुब्रिकेंट है, जो ऑयल है, वो सूख जाता।
जी। हम्म।
तो इन्हें एक हम घरेलू उपाय बताना चाहते हैं जिसका प्रयोग करें और फिर मुझे दो हफ्ते के बाद बताएं। देखिए, आंवले का चूर्ण 100 ग्राम, 100 ग्राम अश्वगंधा का चूर्ण, ये चूर्ण बने बनाए आयुर्वेदिक स्टोर पर पैकिंग में मिलते हैं, पतंजलि स्टोर पर मिलते हैं। आंवले का चूर्ण और अश्वगंधा का चूर्ण ये 100-100 ग्राम लें और 200 ग्राम अलसी को भून के पाउडर बना के इन सब चीज़ों को मिला लें।
जी।
एक एक चम्मच सुबह शाम एक कप दूध से लें, आपको फायदा होगा, आपका वजन कम होगा और जो पिंडलियों में दर्द है उसमें सुधार होगा।
हम्म, तो इस नुस्खे को अपनाइए। और इसी के साथ ही अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं, सवाल करें।
विपिन यादव।
जी नितिन यादव जी, सवाल कीजिए, क्या पूछना चाहते हैं आप?
गै, गैस पेट में बनती, पेट साफ नहीं रहता, कब्जियत रहती।
जी।
देखिए, कब्जियत को दूर करने के लिए आप औषधियों की जगह अपनी दिनचर्या में सुधार करें। जो भूलें कर रहे हैं, जो गलतियां कर रहे हैं, उनको सुधारें। अपने आहार में कम से कम एक चम्मच, अपने आहार में कम से कम एक से दो चम्मच फाइबर होना चाहिए।
जी।
मतलब लगभग 20 ग्राम फाइबर रोज लंच में हो और 20 ग्राम फाइबर रोज डिनर में हो। तो क्या करिए, एक कटोरी हरी सब्जी रोज खाइए, सलाद खाइए, तली मसालेदार चीज़ों को अवॉइड करिए और रात्रि में सोते समय आप एक चम्मच ईसबगोल की भूसी और एक गिलास पानी में लगभग 10 मिलीग्राम कैस्टर ऑयल, अंडी का तेल, ये अंडी का तेल किसी भी तेल की दुकान पर मिलता है, आप पाव भर आधा किलो खरीद के लाके रख लें, इसमें कोई मिलावट नहीं होती है। लोग कहते हैं फलाना खरीदो, ये खरीदो, आप परेशान ना हो, किसी भी तेल वाले की दुकान से अंडी का तेल खरीद लें।
हम्म।
तो एक चम्मच भर के अंडी का तेल गर्म पानी में मिला लें और ईसबगोल को फाँक के गर्म पानी ये पी लें। एक गिलास कम से कम गर्म पानी होना चाहिए। अगर आप दो गिलास पी सकते हैं तो बहुत अच्छा है। आप कुछ दिन ये प्रयोग करेंगे, फिर पेट प्राकृतिक रूप से धीरे-धीरे साफ होने लगेगा और कब्जियत से आपको छुटकारा मिल जाएगा।
हम्म, तो ये नुस्खा बताया है, लेकिन इसके साथ में बताई है कुछ सावधानियां, उसको भी आप अपनाएं और बस जल्द ही जल्द आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। और बहुत ही इंटरेस्टिंग नुस्खा है जो पूरा नहीं हो पाया है, भुट्टे के बालों वाला नुस्खा, ये भी हम जानेंगे, लेकिन यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं बचाइएगा।
सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, दक्षिण कानपुर का एकमात्र super speciality hospital, CGHS, QCI और एनएबीएच द्वारा प्रमाणित। दक्षिण कानपुर में सभी तरह के विशेषज्ञों से सुसज्जित एकमात्र super speciality OPD, round the clock critical care expert द्वारा कवरेज एवं अत्याधुनिक मशीनों से लैस आईसीयू। कानपुर के एकमात्र विश्व स्तरीय super speciality fully SS modular OT, सभी प्रकार के कैंसर का विश्व स्तरीय इलाज।
मेहमान नवाजी का शाही अंदाज, Khidmat restaurant, covered and open air का खुशनुमा माहौल, फुली एयर कंडीशन, बेहतरीन service, Indian, Mughlai, Chinese and continental food prepared by well trained chef, आपकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार। Khidmat restaurant, grand Geet hotel, the mall, Kanpur.
वो कुछ भी करें,
आपकी परेशानी का होगा हल।
बड़ा से बड़ा अपराध करें
हम उठाएँगे आपकी आवाज।
और उन्हें सजा न दी जाए।
देखते रहिए पब्लिक फोरम सिर्फ jmd news पर डॉक्टर रमेश वर्मा के साथ।
नमस्कार, मैं आचार्य पंडित पवन तिवारी ज्योतिष चक्र के माध्यम से आपको बताएंगे रोजाना आपके राशियों का हाल कैसा रहेगा आज का दिन आपका और क्या है आज का नक्षत्र। सुबह साढ़े आठ बजे ज्योतिष चक्र में jmd news पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कैसे नुस्खे के बारे में जो कि पूरा नहीं हो पाया था क्योंकि बीच-बीच में हमारे कॉलर्स आ गए थे, उनको इस सवालों का भी हमने जवाब दिया। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि आप नुस्खा बता रहे हैं कि भुट्टे के जो बाल होते हैं उनसे नुस्खा पूरा नहीं हो पाया था, उसको आप एक बार फिर से अगर शुरुआत से बता दें तो।
लगभग एक मुट्ठी
जी।
भुट्टे के बाल, मतलब चार पांच भुट्टों के में एक मुट्ठी के, हाँ, और इनको चाहे हरा हो चाहे सूखा हो, इनको आधा लीटर पौन लीटर पानी में खूब उबालिए।
हम्म, जी, तब वो एक मुट्ठी बन जाएगा, इसे आप नोट कर लें। जी। हम्म। जी।
जब चौथाई पानी जल जाए, माने इन जो भुट्टे हाँ भुट्टे के जो बाल हैं इनका अर्क उतर जाए, फिर इसमें एक चम्मच, एक चम्मच आप, सॉरी
पूरा अर्क उतर आएगा। जी। हम्म, हम्म। जी, मुझे लगता है आपने, अ, फिटकरी के बारे में बताया था।
नहीं फिटकरी नहीं, इसमें टंकड़, सुहागा, हाँ टंकड़, टंकड़ बोलते हैं सुहागा को।
जी। टंकड़, जी जी, हाँ हाँ हाँ,
ए, एक चम्मच टंकड़ को डाल के, सुहागा के फूले हुए को डाल के, आधा चम्मच सेंधा नमक डाल के इसको छान के बोतल में भर लें।
फूला हुआ, जी। हम्म, हम्म।
और ये आधा आधा कप करके दिन में तीन चार बार गुनगुना गुनगुना पिएं, रात्रि में भी पिएं। बहुत कारगर है ये सूखी खांसी के लिए।
हम्म, तो बहुत कारगर, कारगर है ये नुस्खा खांसी के लिए। और अगले कॉलर भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं, सवाल करें।
हेलो।
जी जी, स्वागत है आपका।
हेलो।
हेलो जी, सवाल करें।
हेलो।
हेलो।
जी, आवाज आ रही है अब तक हमारी?
हाँ आ रही है।
जी, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए।
लाल बंगले से लाल बंगले से बोल रहा हूँ वरुण।
जी वरुण जी, सवाल कीजिए।
जी, मुझे बलगम सा आता है और जो है तो हर आधा घंटे का ऑफिस में काम करते हैं, हर आधा घंटे में ऐसा लगता है कि जो है बलगम कफ बन रहा है। और दोपहर का खाना खाने के बाद थोड़ा सा ऐसा महसूस होता है कि आराम करने की, ऑफिस में काम करना है तो करना ही पड़ेगा वो तो, तो ऐसा लगता है आराम करना है, तो उसके बारे में बताएं।
हम्म। हम्म।
कब काफी बस।
देखिए, आप सुबह चाय के स्थान पर, सुबह और शाम चाय के स्थान पर दूध में छोटी पीपल एक चुटकी डाल के, थोड़ी सी हल्दी आधा चम्मच, चौथाई चम्मच हल्दी डाल के और थोड़ा सा एक चुटकी, अ, छोटी पीपल डाल के उस दूध को खूब उबालिए, खूब उबालिए।
जी।
जब वो दूध अच्छी तरह उबल जाए तो उसमें एक चम्मच अदरक का रस मिला दें। अदरक का रस अगर उसी के साथ उबालते समय मिला दिया तो दूध फट जाता है। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि दूध फट गया।
जी। हाँ, हाँ।
बस दूध को जब उसको अद-, ए, दूध को कप में कर लें तब एक चम्मच अदरक के रस को मिला लें। ये ऐसा चीज़ तैयार हो गया जो आपके अतिरिक्त कफ को, खाना खाने के बाद जो आलस लगता है, जो थकान लगती है, उसके लिए कारगर है। इसके साथ अगर तीन चार खजूर भी खा लें दूध के साथ तो ये बहुत मदद देगा और जिस एलर्जन के कारण ये तकलीफ हो रही है उस एलर्जन को पूरी तरह समाप्त कर दे।
और यहाँ पर हमारे साथ अगले कॉलर भी जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका swasthya chetna में, अपना नाम बताएं और सवाल करें।
मेरा नाम गुरचरण सिंह है।
जी, सवाल करें, स्वागत है आपका।
हेलो डॉक्टर जी, मेरा नाम गुरचरण सिंह है। हमें, हमें आपसे, हमें आपसे दो, दो सवाल हैं।
कीजिए, सवाल कीजिए, दोनों सवाल कर लीजिए।
ए-, एक, एक तो मेरा कान में खुजली बहुत होती, कान में खुजली, कान में खुजली बहुत होती है। और, और दूस-, और दूसरा ये आपसे निवेदन है कि आप अपना थोड़ा सा टाइम बढ़ाइए पंद्रह मिनट, क्योंकि यही पंद्रह मिनट आप, ए, आप ब्रेक ले लेते हो, तो इसको थोड़ा सा बढ़ाइए। आप चार बजे तक इसको करिए।
जी। देखिए, आपके कान में खुजली होती है, आप इसके लिए एक सहज उपलब्ध आयुर्वेदिक ड्रॉप की जानकारी आपको देना चाहते हैं। आप किसी आयुर्वेदिक दुकान पर जाके बिल्व तेल खरीद लीजिए। ये बिल्व तेल एक एक बूंद कान में रोज सुबह शाम डालें, कान की खुजली ठीक हो जाएगी और कान में जो गंदगी जमा है वो भी निकल के बाहर आ जाएगी। साथ ही आपके सुनने की क्षमता भी बढ़ेगी। लेकिन अगर आपकी वृद्धावस्था है तो एक टाइम बिल्व तेल और एक टाइम कान में क्षार तेल, ये क्षार तेल बना बनाया आयुर्वेदिक दवा की दुकान पर उपलब्ध होता है। इसको नियमित रूप से डालने से जिनको कान में आवाज़ आती है, खुजली होती है, बहुत से लोगों को ये लगता है कि कोई दूर बोल रहा है, हमें सुनाई दे रहा है, या जो लोग मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करने के कारण कान पर निश्चित रूप से बहुत बुरा असर होता है, उनके लिए भी इन दोनों कान की औषधियों का प्रयोग रामबाण की तरह लाभकारी है। एक बार दोनों के नाम फिर सुन लीजिए, बिल्व तेल, दूसरा है क्षार तेल। जब बिल्व तेल डालें तो दोनों कानों में बिल्व तेल डालिए और जब क्षार तेल डालें तो दोनों कानों में क्षार तेल डालिए। जो लोग दिन में दो बार नहीं डाल सकते हैं तो एक दिन क्षार तेल डालें, एक दिन बिल्व तेल डालें और आप देखिएगा जो लोग बहरे तक हो रहे हैं, जिनके कान में सीटियां बजती हैं, ये सस्ते से उपाय से उनको पूर्ण आराम मिलेगा।
जी। हम्म, <clears throat> तो घरेलू सा बहुत आसान सा उपाय है ये और इसको आप करके देखिए और जो बहरे हो रहे हैं यानी कि जिनकी सुनने की क्षमता भी कम हो रही है उनको भी आराम देगा ये।
ये और विशेषकर जो मोबाइल से बहुत बात करते हैं, मोबाइल से बात करने से कान पर उस रेडिएशन का बुरा असर होता है और कम सुनाई देने लगता है।
हम्म।
और नंदिनी जी, मैं एक बात और शेयर करना चाहता हूं कि जो एंजाइटी, जो लोग लंबे समय तक फोन पर लगे रहते हैं, उनको आप देखेंगे व्यवहारिक रूप से गुस्सा बढ़ जाता है।
जी। हाँ। जी।
गुस्सा का कारण उनका दिमाग की जगह कान होता है, क्योंकि वो कान में समझते समझते इतने इतने फोन आने लगते हैं कि जो कान का सेंसर है, जो कान में आवाज को सुन के दिमाग को सूचना देता है, वो उत्तेजित हो जाता है।
जी। जी।
जब वो उत्तेजित होता है तो व्यक्ति गुस्सा करना लगता है, बात-बात में चिड़चिड़ापन हो जाता है। तो इस स्थिति से भी बचने के लिए ये दोनों आयुर्वेदिक औषधियों का प्रयोग हितकारी है, लाभकारी है।
तो ये जो नुस्खा बताया, जो उपाय बताया है, इसको आप अपनाएं, आपके कान की जो परेशानी है वो तो दूर हो ही जाएगी। रहा सवाल आपने जो समय बढ़ाने की बात की थी, इसको तो हम कॉम्प्लीमेंट की तरह लेंगे कि भाई आपको कार्यक्रम पसंद आया, आप इसे और देखना चाहते हैं, बहुत अच्छा लगा, इसके लिए आभार व्यक्त करते हैं। सोचेंगे इस बारे में, लेकिन क्या करें, समय से हम सभी बंधे हुए हैं, समय के साथ चलना ही पड़ता है और यही वजह है कि उसी हिसाब से शेड्यूल है इस प्रोग्राम का। अगर आगे बढ़ते हुए कफ वाली खांसी के बारे में भी आपने बताया, सूखी खांसी के बारे में आपने बताया, लेकिन इसके साथ ही एक खांसी का जिक्र आपने और भी किया था और वो थी पुरानी खांसी।
जी।
अब ये पुरानी खांसी क्या है, ये पुरानी खांसी आखिर किस वजह से होती है, क्यों नहीं पीछा छोड़ती? क्योंकि पुरानी हो गई है तो जाहिर तौर पे हमने कोशिशें बहुत की होती है, लेकिन फिर भी ये जाने को तैयार नहीं होती है। इसके लिए क्या बताएंगे?
देखिए, जिन लोगों को बहुत पुरानी खांसी होती है, खांसते ही रहते हैं, उस खांसी को उन्होंने जीवन में स्वीकार कर लिया है, लेकिन जब किसी रिश्तेदारी में जाते हैं, किसी पार्टी में जाते हैं, किसी मित्र के साथ जाते हैं, तो उन्हें एक शर्मिंदगी, आत्म अच्छा नहीं लगता है, आत्म शर्मिंदगी लगती है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
लेकिन घर के लोग यूज टू हो जाते हैं कि ये तो खांसेगा ही।
हम्म, घर के लोगों को तो आदत होगी, लेकिन बाहर जाने पे हमें पता चलता है कि ये सामान्य नहीं है।
हाँ, पुर, पुरानी खांसी वाला व्यक्ति को एक बहुत बहुत सहज घरेलू उपाय बताना चाहता हूं।
जी।
पहला और जो बहुत प्रभावशाली काम करना है उनको, वो ये करना है कि तुलसी की पत्ती का रस,
जी।
10 मिलीग्राम तुलसी की पत्ती का रस, 20 मिलीग्राम अदरक का रस। नंदिनी जी ये मात्रा जरूर सबको, हाँ, तुलसी की पत्ती का रस 2 चम्मच, अदरक का रस 4 चम्मच, तुलसी की पत्ती से दुगना, इन दोनों को मिला लीजिए और दोनों की जितनी मात्रा है उससे दुगना देसी घी मिला के इसको गर्म करिए।
जी, ये नोट करने वाली चीज है। जी। जी। हम्म।
धीरे धीरे धीमी आंच पे गरम करते रहिए, कुछ समय में ये पानी जल जाएगा और ये औषधि घी तैयार हो जाएगी।
जी।
रात्रि में सोते समय इस घी का एक चम्मच गुनगुना करके जीभ पे रखिए और पूरे अंदर के मुंह में लगा लीजिए, तालू में, जीभ के सहारे ही, गाल में, बाएं दाएं पूरे मुंह में लगा लीजिए। ये धीरे धीरे रस की तरह अंदर जाएगा, पुरानी खांसी का खात्मा करता जाएगा। इस औषधि घी की गुनगुनी गुनगुनी दो दो बूंदें दोनों नोस्टल में भी डालने से बहुत फायदा होता है। और ब्रोंकाइटिस के जो मरीज हैं, जिन्होंने खांसते खांसते जीवन के 10-15 साल बिता दिए हैं, केवल घी के इस नुस्खे को करके देख लें, आप देखेंगे कि उन्हें उतना आराम मिलेगा जितना वो सोच नहीं सकते। इसके अलावा एक एक नुस्खा, ये अकौड़ा होता है जिसको आक बोलते हैं, ये हर नाली के किनारे या कहीं भी पार्क में मिल जाता है।
हम्म, तो ये तो नुस्खे की बात, हाँ जी, और भी कोई नुस्खा है? जी। जी।
इसके सफ़ेद हल्का सा गुलाबीपन लिए हुए फूल होते हैं। इसके फूल ले लीजिए, अगर इसकी कलियां मिल जाएं बगैर खिला हुआ फूल तो ज़्यादा अच्छा है। लगभग एक कटोरी इन फूलों को सुखा लीजिए। ये तोलने पे 10-12 ग्राम होते हैं।
जी।
जब ये सूख जाएं तो इनका पाउडर बना लीजिए। इस पाउडर में जितना ये है उससे दो गुनी चीनी मिला दीजिए, शक्कर मिला दीजिए, दो गुनी मिला के रख लीजिए और इसको गर्म पानी के साथ चौथाई चौथाई चम्मच करके खाना खाने के बाद सुबह शाम लें, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा ना पिएं, आधा कप पानी ही पिएं। आप देखिए ये पाचन में मदद के साथ साथ खांसी को भी नमस्ते कह देगी। पुरानी खांसी, ब्रोंकाइटिस, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में इससे बहुत लाभ मिलेगा।
हम्म, तो ये हो गए दो नुस्खे जो पुरानी खांसी को भी भगा देंगे, वो भी नहीं रह, रहने पाएगी। नुस्खों के अलावा अगर बात की जाए तो आयुर्वेद क्या कहता है इसके बारे में, साथ ही कोई यौगिक क्रिया योग भी इसके लिए कुछ लाभप्रद है, कुछ बताएंगे?
देखिए, जो लोग इन नुस्खों को तैयार नहीं कर सकते, मान लीजिए जो अकेले रहते हैं, कोई स्टूडेंट हैं, तो वो एक औषधि होती है आयुर्वेदिक जिसका नाम है कनकासो।
हम्म।
एक बार फिर नोट कर लीजिए, कनकासो। और दूसरी है बासासो।
बासा सौ, ये हर आयुर्वेदिक दुकान पर हर बड़ी कंपनियां बनाती हैं।
जी।
आयुर्वेद की दृष्टि से ये खांसी के लिए दोनों औषधियां बहुत हितकारी हैं। कनकासो 15 मिलीलीटर खाना खाने के तुरंत बाद लेना है, सुबह भी शाम को भी, और कनकासो लेने के 10 मिनट बाद 15 मिलीलीटर बासासो का भी सेवन करना है।
जी।
किसी भी किस्म की खांसी हो, गीली, सूखी, एलर्जिक, ब्रोंकाइटिस, ये दोनों औषधियों के निरंतर सेवन से वो ठीक हो जाती है, बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब आपने पूछा है यौगिक मत क्या है।
जी, हाँ।
योग में जो खांसी का, जुकाम का जो परमानेंट क्योर बताया है, उसके लिए षटकर्म की क्रियाएं हैं और उन षटकर्म की क्रियाओं में सर्वाधिक प्रभावशाली क्रिया है कुंजल की क्रिया। कुंजल की क्रिया नंदिनी जी हाथी करता है और पूरे जीवन स्वस्थ रहता है। इस क्रिया को करने के लिए गुनगुना पानी बगैर किसी नमक के डाले कुछ नहीं, सुबह उठेंगे, फ्रेश होंगे और गुनगुने से थोड़ा सा ज़्यादा सहन करने योग्य 6-7 गिलास पानी पी लेंगे बैठ के, और खड़े होके मुंह में 3 उंगलियां डाल के इस पानी को निकाल देंगे।
जी। जी।
जितना पानी निकले निकल जाने दें, बहुत ज़्यादा परेशान ना हो कि मुंह लाल कर लें कि पानी नहीं निकल रहा है।
हम्म। जी, जी। हाँ।
2-3 दिन में आदत पड़ जाएगी। जितना मान लीजिए 6 गिलास पिया, 1 गिलास निकला तो 5 गिलास बाथरूम से पास हो जाएगा। पानी तो है, कोई नुकसान की चीज़ नहीं है, कोई दवा नहीं है। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा, अगर आपका पानी पूरा निकल जाता है, 6 गिलास पिया, 5 गिलास निकल गया, तो आप 1.5 घंटे तक ना तो नहाएं और ना ही कुछ खाएं, क्योंकि कुंजल की क्रिया करने के बाद ये प्रतिबंध होता है कि 1.5 घंटे तक आपको कुछ भी ना खाना है ना पीना है, इवन पानी भी नहीं पीना है।
जी। तो ये इस सावधानी को जरूर ध्यान में रखें, इस सावधानी के साथ ही इस क्रिया को करें। देखिए खांसी की तो बात की, लेकिन चलते चलते अगर बहुत ही कम शब्दों में जुकाम और बुखार के भी कुछ नुस्खे आप बता दें हमारे दर्शकों को, तो हमारा उद्देश्य जो आज का था वो पूरा हो जाएगा।
जुकाम और बुखार अगर अक्सर बना रहता है, हरारत बनी रहती है, तो गिलो का रस 20 ग्राम और 5 ग्राम तुलसी की पत्ती का रस दोनों मिला के दिन में 3-4 बार लीजिए।
जी।
कुछ समय में ये जुकाम और बुखार, हरारत, टेम्परेचर अगर थर्मामीटर से लेंगे तो नहीं आएगा, लेकिन ऐसे आता है। इस स्थिति में ये बहुत काम करता है, सुदर्शन चक्र की तरह हमारी रक्षा करता है।
हम्म, ये तो हो गया बुखार की बात है, लेकिन अगर एक सवाल मैं और करूंगी, मैं चाहूंगी कि आप इसके बारे में बताएं। एक होता है ऐसा बुखार जो जाता ही नहीं है और बुखार में भी नहीं आता, हठीला बुखार जिसे कहते हैं, टेम्परेचर लो तो हंड्रेड से ऊपर नहीं जाता है, लेकिन बुखार रहता है, गर्म महसूस होता है, परेशानियां वही तरीके से रहती है, हरारत बोलते हैं जिसको, इसके लिए कोई नुस्खा है क्या?
देखिए, अगर ये पित्त के कारण है तो सुबह खाली पेट गुलकंद का सेवन या गुलाब की फूल की पत्तियों का सेवन, ऊपर से पानी पी लें, पत्तियां चबा के पानी पी लें, ये सर्वश्रेष्ठ है।
हम्म।
कच्चे जीरे को चबा के पानी पी लें, ये श्रेष्ठ है। इसके अलावा लेकिन कोई भी दिक्कत नहीं है, ना एसिडिटी है, ना कफ है, हरारत बनी रहती है, कोई दूसरा हाथ पकड़ता है तो कह रहा है गर्म है, ऐसे के लिए एक आयुर्वेदिक औषधि होती है महासुदर्शन घनवटी।
जी।
ये सभी शास्त्रोक्त औषधि है, सभी हर शहर में हर आयुर्वेदिक स्टोर पर ये मिल जाते हैं।
हम्म।
आप दो दो गोली करके सुबह शाम भोजन के बाद लें, लगभग एक सप्ताह में आपकी हरारत ठीक हो जाएगी और एक सप्ताह के बाद आप सामान्य व्यवहार करेंगे, शरीर में कोई हठीला बुखार नाम की चीज बचेगी नहीं।
हम्म, तो हमने बताया आपको ढेर सारे नुस्खे, ज्यादातर तो थे हमारी रसोई से ही, जो कोई एक आध चीज निकल भी गई इक्का दुक्का तो बगल वाले पंसारी के पास तक जाना होगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, इतनी अच्छे नुस्खे बताए आपने। देखिए, बदलते मौसम में सिर्फ बीमारियां ही नहीं आती हैं, बदलते मौसम में हमें और भी परेशानी होती है, वो सिर्फ स्वास्थ्य से संबंधित नहीं बल्कि सौंदर्य से संबंधित भी हो सकती है, लेकिन आज नहीं, इस पर हम चर्चा करेंगे अगले शनिवार को कि बदलते मौसम में अपने सौंदर्य का कैसे ख्याल रखें, मुहासों से कैसे बचें और जो हमारा रंग डल होने लगता है, हम सांवले होने लगते हैं, इसका कैसे ख्याल रखा जाए, इन सब पर बात करेंगे। डॉक्टर साहब देखिए, मैंने बोल दिया है अपने दर्शकों से अभी से, मैं उम्मीद करती हूँ कि अगली बार इस पर हमारे दर्शकों को जानकारी मिलेगी। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत, नमस्कार।